तो दोस्तों क्वेश्चन है, दस्त को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? Option A greater, option B shifter, option C diarrhoea या फिर ऑप्शन डी स्केमर। तो इसका आंसर गेस करने के लिए आपको दी जाता है पाँच सेकंड का समय। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी डायरिया। दस्त को अंग्रेजी में डायरिया कहा जाता है। तो क्या इससे पहले आपको इसका मीनिंग पता था? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और मेरे प्यारे साथियों, आज के लिए आपके पास क्वेश्चन फर्स्ट है, जनेऊ को english में क्या कहा जाता है? और वही क्वेश्चन सेकंड है, खेलने को english में क्या कहा जाता है? इन दोनों क्वेश्चन का मीनिंग कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। तो दोस्तों अगर आप इनका मीनिंग नहीं जानते हैं और आप जानना चाहते हो कि इनका मीनिंग क्या होता है तो हम पूरी प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर आई बटन में डाल रहे हैं, उस प्लेलिस्ट को जरूर चेक कर ले, क्योंकि उस प्लेलिस्ट में ऐसे कई सारे वर्ड है जो हमारी डेली लाइफ में यूज होते हैं लेकिन हमें उनके मीनिंग english में पता ही नहीं होते। तो उस प्लेलिस्ट को जरूर चेक कर ले और लगे हाथ चैनल को Subscribe भी कर ले और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले, जिससे कि आपको आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। हमारी मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Help hai beta देखते रहिए और सीखते रहिए। धन्यवाद।